कितनी स्मार्ट है सिटी? सिटी स्मार्ट की वेबसाइट जब अपडेट नहीं। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट पर उठने लगे सवाल, कुछ ना कुछ है गोलमाल। आम आदमी पार्टी की कहानी से लेकर कानून व्यवस्था पर सवाल। RTI पर पंजाब की कमान पंजाब के मंत्री के भतीजे के हाथ। स्मार्ट सिटी पर Live Bharat की खास खबर आप नेता विशाल जोशी के साथ।
जय हिंद जय भारत। दोस्तों, आप देख रहे हैं Live Bharat, मैं हूं आपका दोस्त सफर शुक्ला। मेरे हाथों में अमृतसर स्मार्ट सिटी का जो एक वेबसाइट में ये कुछ चेहरे हैं, तो इन चेहरों को लेकर हमारा कुछ कहना है। और क्या कहना है, हमारे साथ एक आम आदमी की तरह आम आदमी पार्टी से जुड़े हैं, आरटीआई एक्टिविस्ट हैं विशाल जोशी क्रांति जी, वो जुड़े हैं। तो हम उनसे आज जानेंगे अमृतसर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट का आखिर है क्या और उसका सच क्या है। ये चेहरों में कई ऐसे चेहरे हैं जो अब इस प्रोजेक्ट के साथ नहीं जुड़े हैं, लेकिन वेबसाइट इतनी हाईटेक है कि वो चेहरे भी दिखा रही है और बता रही है कि ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं, जबकि ये इस समय इस ये पदभार नहीं संभाल रहे हैं। तो ऐसी तमाम बातों के लिए हमारे साथ विशाल जोशी क्रांति जी हैं। तो स्वागत है विशाल जोशी क्रांति जी आपका। ये जो हमारे पास कागज़ है, इसके बारे में दर्शकों को आप थोड़ा समझाइए, कितने स्मार्ट है वेबसाइट और कितनी स्मार्ट है यहाँ की व्यवस्था, सारा कुछ बताइए दर्शकों को।
बिल्कुल जी, बिल्कुल सर, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, अमृतसर स्मार्ट सिटी अमृतसर की ये वेबसाइट है जो मैंने कल ओपन करी थी। तो इसमें मैंने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की लिस्ट देखी, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की लिस्ट देखने के बाद ये उसका जो स्क्रीनशॉट मैंने लिया है, इसमें जो है मिस्टर ए वेणु प्रसाद को I A S principal secretary local government दिखाया जा रहा है, जबकि अभी जो इनकी जो ड्यूटी है additional chief secretary financial commissioner taxation and उसके साथ ही ये chairman cum M D M D P S P C L यानी कि पावर मैनेज पावर मिनिस्ट्री के जो है ये वहाँ पर नौकरी शुदा है, जबकि इनका अभी इस समय इनका लोकल गवर्नमेंट के साथ कोई लेना देना नहीं। दूसरी बात है ये सरदार मिस्टर शिव दुलार सिंह ढिल्लो, जो कि पहले अमृतसर के डी सी हुआ करते थे, लेकिन अब इनकी पोस्टिंग कहीं और है काफ़ी देर से, तो इनको as a deputy commissioner Amritsar show किया जा रहा है, लेकिन इनका भी अभी अमृतसर से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। इसका मतलब साफ है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में जो जो चेहरे दिखाए गए हैं, इन चेहरों का इस स्मार्ट सिटी के साथ इस आज की तारीख में कोई लेना देना नहीं है। तो फिर ये गलत चेहरे हमें क्यों दिखाए जा रहे हैं? स्मार्ट सिटी की वेबसाइट को कंट्रोल करने के लिए प्राइवेट एजेंसियां हायर की की हुई है, जिनको काफ़ी मोटी पेमेंट जो स्मार्ट सिटी की तरफ से की जाती है, लेकिन अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जिनकी रोजाना मीटिंग होती है, उनको खुद अपनी वो आज तक उन्होंने कभी अपनी साइट चेक करके नहीं देखी। अगर वो अपनी साइट नहीं चेक करते तो स्मार्ट सिटी के अंदर चलने वाले कार्य को वो कैसे चेक करते होंगे? इसका साफ मतलब है कि ये सारा जो सिस्टम है स्मार्ट सिटी का, वो सिर्फ और सिर्फ एजेंसियां अपने चहेतों को लाभ पहुँचाने के लिए जिनको दी गई हैं, बस उनके लिए इनके काम का स्क्रूटनी कोई नहीं है, काम का विजन कोई नहीं, काम का देख रेख इनकी तरफ से कोई नहीं की जा रही। इसमें एक बात और है, मिस्टर करमजीत सिंह रिंटू, इनके नीचे इनको लिखा है मेयर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, लेकिन म्यूनसिपल का स्पेलिंग गलत है। अगर हम ऐसे आदमियों को एजेंसी हायर कर रखी है जिनको कि इंग्लिश ही अच्छी तरह से नहीं आती, सिर्फ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आठ मेंबर हैं, आठ मेंबरों के नीचे उनके स्पेलिंग मिस्टेक है, तो फिर ऐसे एजेंसी ऐसे हाथों में स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट रखना वो एक सवालिया चिन्ह है सरकार के ऊपर।
बहुत बड़ी बात की है। सबसे बड़ी बात हम आपको बताएं कि स्मार्ट सिटी है, स्मार्ट सिटी अमृतसर का एक प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट को बनाने और ला, लाने के लिए पंजाब की सरकार, पंजाब सरकार मेहनत भी कर रही है और इसके कहीं ना कहीं, लेकिन स्मार्ट सिटी कितनी स्मार्ट है ये हम आपको दिखाते रहे समय समय पर। स्मार्ट सिटी आज को तलाश है एक ऐसे हाथों की जो इसको स्मार्ट बना सके। दीवारें पोत लेने से, लाल रंग देने से और कोई स्मार्ट नहीं हो जाता। स्मार्ट व्यवस्था होती है, स्मार्ट सिटी तब होती है जब मोहल्ला साफ हो। मोहल्ला कब साफ होगा ये उस मोहल्ले से पूछो जहाँ पर साफ़ सफाई नहीं होती है। अमृतसर में कई ऐसे मोहल्ले हैं जहाँ आज भी ऐसा लगता है कि हम आज़ादी के पहले ही जीवन अपना बसर कर रहे हैं। नाम चाहे इंदिरा नगर हो, पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी और कांग्रेस से जुड़ी ये खबर मत लीजिएगा, लेकिन उनके नाम पर बसाई नगरी में बहत्तर साल बाद बिजली पहुंचती है, सीवरेज आज भी नहीं, दुख होता है मन को। फिलहाल स्मार्ट सिटी में सर ये बताइएगा, क्या करप्शन के मामले में, पढ़ाई के मामले में हम नंबर वन मिल गए हैं, करप्शन के मामले में कितना रैंक आना चाहिए हमें?
ठीक है सर, एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा स्मार्ट सिटी के बारे में। स्मार्ट सिटी की तरफ से जब हम पिछले साल लॉकडाउन लगा था, कोरोना वायरस महामारी के कारण सारी दुनिया एक समय ठहर गई थी, लोगों का सड़कों पे आना मुश्किल था, सड़कों पे निकलना सरकार ने बैन कर रखा था। ये एक मैं लेटर दिखा रहा हूँ, ये मिति सात पाँच दो हज़ार बीस की है। ये लेटर जारी की गई है एडिशनल कमिश्नर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की तरफ से। उन्होंने सब डिविजनल एस डी एम को लिखा है कि हमको छत्तीस पॉइंट चालीस करोड़ रुपये जो आगे हैं तो इसके लिए लैंड जो है एक्वायर की जाए। तो जब हम ये लेटर नंबर वन है, it means भी इन्होंने लॉकडाउन के दौरान इन्हीं अधिकारियों की जो ड्यूटियां थी वो लगी हुई थी फील्ड में, लोगों को राशन पहुंचाने के लिए, लोगों की मदद करने के लिए, कोरोना वायरस महामारी को रोकने के लिए, जो सैनिटाइजेशन करने के लिए। लेकिन हम जब घरों में बैठे थे तो इन्होंने ये उनतालीस पॉइंट चालीस करोड़ रुपए की सहायता जो फंडिंग आई थी इनको, उसका यूज़ करते हुए इन्होंने फटाफट वहाँ पर लैंड भी एक्वायर कर ली। उसकी डीड के लिए भी इन्होंने लिखा कि जल्द से जल्द इसकी डीड भी कर ली जाए। तो इसके पीछे इतनी क्या जल्दी आ गई थी कि उस समय आपको जब सारी दुनिया ठहरी हुई थी तो आपको ये एक उनतालीस चालीस करोड़ भी आ गया तो आपने फटाफट अपने अधिकारियों की ड्यूटियां लगा दी, वहाँ पर ज़मीन भी एक्वायर हो गई। उस तरह बाद आप लिख रहे हैं कि फटाफट इसकी निशानदेही भी कर दो। तो उस समय से लेकर आज तक क्या किया, अब इसका आगे का जवाब दो।
आपके पास पैसे आए, ज़मीन एक्वायर की, उस समय आपको बड़ी जल्दी थी, अब आप ज़मीन भी एक्वायर होगी, वहाँ पर क्या प्रोसेस चल रहा है ये भी आप जनता को बताओ। ये स्मार्ट सिटी के सारे काम ही ऐसे हैं, जब इनका प्रपोजल पास होता है स्मार्ट सिटी के लिए पैसा आता है, रुपया आता है, उसकी यूटिलाइजेशन के लिए ये अफसर ऐसे भागते हैं जैसे बाकी सारे काम छोड़ देते हैं। उसके बाद जब वो उसके लिए एजेंसियां हायर हो जाती है, उसका कॉन्ट्रैक्ट किसी को दे दिया जा, जाता है, तो उसके बाद ये आराम से बैठ जाते हैं। वो प्रोजेक्ट चाहे चार साल लेट हो जाए, पाँच साल लेट हो जाए, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ऐसे में पब्लिक का सिर्फ यही समझेगी कि स्टार्टिंग में जो फंड की यूटिलाइजेशन जिसमें इनको हिस्सा मिलना होता है, दौड़ सिर्फ हिस्से की होती है, काम की नहीं होती। इसके सारे प्रोजेक्ट स्मार्ट सिटी के आज देख लो, एक भी कंप्लीट नहीं हैगा।
बिल्कुल एक भी स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं, लेकिन हम पूछेंगे इनसे और सवाल करेंगे। अमृतसर के एम टी पी बर्खास्त हुए थे अभी हाल में, क्या क्या था वो माजरा?
जी एम टी पी इकबाल प्रीत सिंह रंधावा जी को बर्खास्त किया था, लेकिन उनकी बहाली हो गई है फिर अब दोबारा वो जहाँ पे अपने हेडक्वार्टर में शायद आ चुके हैं, अमृतसर में जहाँ कहीं हो, शायद बटाला में आ चुके हैं, वापसी हो वापसी हो गई उनकी।
अच्छा, वापसी हो गई।
बिल्कुल।
तो उसे भ्रष्टाचार में
देखो जी, बड़ी स्पष्ट बात है, ये एक केस इंस्पिरेशनल केस है कि एक ए आई ए एस अफसर की शिकायत पर एक अधिकारी के खिलाफ चार्जशीट होती है करप्शन के मामले में, और चार साल उसकी इंक्वायरी चलती है। उसके बाद मंत्री साहब आते हैं, तो मंत्री साहब एक क्या कारण बताते हैं, मंत्री साहब कारण बताते हैं कि अगर ये आदमी डिसक्वालीफाइड रहा या डिसमिस रहा तो इसके घर वालों का खर्चा चलना मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए इसे बहाल किया जाता है। ऐसे सलाम करता हूँ मैं पंजाब के ऐसे मंत्रियों को, आपके जज्बे को, आपकी नीति को, आपके काम करने के तरीके को। भगवान आपको और तरक्कियाँ दे। मैं तो कहूँगा मंत्री, सारे पंजाब के मंत्री जितने भी अधिकारी डिसमिस हुए हैं, इसी तर्ज पर सबको बहाल करें ताकि किसी के घर का राशन जो है वो ना बुझे, करप्शन आगे होती रहे और आप उनको बहाल करते रहें।
ये कौन से ऐसे मंत्री है, नाम क्या है उनका?
बहुत जी लोकल बॉडी मंत्री हमारे जो है ब्रह्म महिंद्रा जी,
अच्छा, ब्रह्म महिंद्रा ने।
बिल्कुल
तो ब्रह्म महिंद्रा का ये कमाल है और उन्होंने अच्छा
बड़ा अच्छा कमाल किया जी उन्होंने, एक इंस्पिरेशन मॉडल दे दिया। अगर आई ए एस अफसर जो है खुद सुओ मोटो बेस पे अगर वो कोई करप्शन पकड़ता है किसी अधिकारी की, उसके बाद उसको डिसमिस करता है, डिसमिस करने के बाद वो उसकी सारी इंक्वायरी होती है, तो उसके बाद मंत्री साहब प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो ऑर्डर जारी करता है तो उसमें लिख देता है कि ये सारा काम जो है मंत्री साहब के आदेश पर किया गया। तो बड़ा अच्छा, हाँ बिल्कुल लिखा जी उन्होंने अपने,
लिखा वहाँ पे नहीं, उन्होंने लिखा कि मंत्री के दस सरकारी दस्तावेज में लिखा कि
बिल्कुल उन्होंने अपने ऑर्डर में लिखा, आई जो जब उसकी बहाली हुई है तो ऑर्डर मैंने देखे थे, उसमें उन्होंने लिखा कि ये मंत्री साहब की परमिशन से सारा काम हुआ।
जी अच्छा, ये लिख दिया गया, तो इसमें मंत्री साहब फंसेंगे नहीं?
बिल्कुल फंसेंगे। देखो मैं तो आप जो हमारी अगर पंजाब में हमारी दो हज़ार बाईस में आम आदमी पार्टी की सरकार आएगी तो ऐसे सारे दस्तावेज हमारे पास है, हम अपनी सरकार को सबमिट करेंगे तो आगे बो, उनको बोलेंगे इसका लीगल ओपिनियन लेकर जो जो चाहे वो मंत्री है चाहे कोई अधिकारी है, अगर कार्रवाई बनती है तो बिल्कुल कानून के हिसाब से कार्रवाई होनी चाहिए।
तो जिस मामले में मंत्री ने बहाल कर दिया उस मामले में लीगल इंक्वायरी नहीं हुई,
लीगल इंक्वायरी सर देखो, अब जो मंत्री किसी डिपार्टमेंट का मंत्रालय के पास अपनी पावर है, अगर मंत्री कोई आदेश जारी करता है तो उसको रोकने की पावर किसके पास है? किसी के पास नहीं।
पर आई ए एस ऑफिसर ने उसको पनिशमेंट किया था।
हाँ बिल्कुल, आई ए एस अफसर ने दो हज़ार सतारह में किया था उसको चार्जशीट।
बहाली कब हुई?
बहाली दो हज़ार बीस में डिसमिस हुए थे ना पहले पहले डिसमिसल हुई उनकी, उसके बाद बहाली हुई, बहाली अभी हुई है इसी साल दो हज़ार इक्कीस में।
अच्छा, इसका मतलब करप्शन फुल है।
बिल्कुल जी, करप्शन तो नगर निगम में तो फुल है, बाकी डिपार्टमेंटों की अगर बात बात करें तो करप्शन से बचा हुआ डिपार्टमेंट कोई नहीं है। तकरीबन तकरीबन पंजाब सरकार के हर डिपार्टमेंट का यही हाल है। आर टी आई में लोग जानकारियाँ मांग रहे हैं, क्यों मांग रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा जान जानकारियाँ कि अगर लोगों को न्याय नहीं मिल रहा। अगर आप पुलिस में चले जाओ, डी सी साहब के पास, कहीं भी कोई भी सिस्टम नहीं है, लोगों को जनता सिर्फ पिस रही है इनके चक्कर में बस।
पर आर टी आई के जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट वो किनके हाथों में है? सरकार के हाथों में नहीं है।
देखो जी, सरकार के हाथों में आर टी आई के जो केस लगते हैं, इसके लिए जो पंजाब स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन बनी हुई है, अगर हमको आर टी आई की जानकारी नहीं मिलती है तो उनका डोर नो करते हैं। लेकिन हैरानी की बात है कि अभी हमारे पंजाब के जो मंत्री हैं, खेल मंत्री मिस्टर सोढी, उन्होंने अपने लड़के को वहाँ पर स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर लगवा दिया है, जिसकी ढाई लाख रुपया सैलरी तय हो गई है और पाँच साल के लिए वो पक्का है। अगर जो सीटें, ऐसी सीटें जिनको उनको भी पॉलिटिक्स में कन्वर्ट किया जा रहा है तो न्याय कहाँ से मिलेगा? आप जिसका जिसके स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर का पिता जो कि सरकार में मंत्री है, तो वो अपने सरकार के अधिकारियों पर क्या कार्रवाई करेगा? ये तो बात स्पष्ट है। ऐसा शुरू से ही होता आया है। पंजाब राज्य सूचना कमीशन और भी कई जो कमीशन हैं, कई कमीशनों का राजनीतिकरण हो चुका है पंजाब में।
बहुत बड़ी बात की है और ये बात की है आज अमृतसर स्मार्ट सिटी के इस वेबसाइट को लेकर। कितने स्मार्ट हम हैं, कितनी स्मार्ट वेबसाइट है, कितना स्मार्ट हमारे नेता हैं और क्या क्या है, सब कुछ बात की। और बात कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार पर टिक जाती है। तो कुल मिला के हम हम नहीं टिकेंगे, हम चलते रहेंगे और क्योंकि हमें सच को सामने लाना है तो एक और सच्चाई के साथ हम फिर आपसे मिलेंगे। दीजिए हमें इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।